नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। और आज एक बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है, Uksssc ने ऑफिशियली जारी कर दी गई है, जिसकी जानकारी आपको देनी है। और ये अपडेट आपके Uttarakhand lt एग्ज़ाम को लेकर था, जिसमें काफ़ी सारे डाउट थे कैंडिडेट्स के। ये पूछा जा रहा था बार बार कमेंट करके कि क्या 25 अप्रैल को हो रहा है एग्ज़ाम या डिले होने वाला है, ये पूरा क्या समझ में नहीं आ रहा था। बेसिकली काफ़ी डाउट में थे कैंडिडेट्स। अब यहाँ पर कोई भी डाउट नहीं रहा गया। अब आपकी ऑफिशियल डेट आ चुकी है, इवन आपका शिफ्ट बता दीजिए कि शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होगा, कितने से कितने बजे तक एग्ज़ाम होगा, डेट क्या है, ये सारी चीज़ें आपकी आ गई है ऑफिशियल। तो आज के बाद आपको डाउट नहीं होना चाहिए। आपका जो प्रिपरेशन है, I hope आपने अभी तक किया होगा अच्छे से, नहीं किया है अभी तक या फिर धीरे धीरे कर रहे थे, डाउट में थे कि देर से होगा या जल्दी होगा, तो अब आपको स्पीड बढ़ा देनी चाहिए। ऑफिशियल जानकारी में क्या बताया गया इसमें हम देख लेते हैं। देखिए, तेरह अक्टूबर को आपका फॉर्म आया था और जो डेट एग्ज़ाम का समय बताया गया था अप्रैल 2021 तक ये बताया गया था। इसमें माननीय उच्च न्यायालय के आदेश के अनुरूप नए आवेदकों, यानी कि जो यहाँ पर आर्ट वालों को मौका दिया गया था और यहाँ पर कुछ एडिटिंग या फिर अपडेट करने का भी मौका दिया था, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई थी। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जो कुछ ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने यहाँ पर अपील करी थी, माननीय सर्वोच्च न्यायालय, यहाँ पर हाई कोर्ट जो है, उच्च न्यायालय जो होगा, वहाँ पर इन्होंने ये करा था और इसमें इन्होंने तीन से चार माह को डिले करने का इसे कहा था। जैसा कि मैंने आपसे पहले बताया था कि अगस्त तक इसको मांग की गई थी, लगभग अगस्त में इसका एग्ज़ाम हो, जो कि तीन से चार माह काफ़ी काफ़ी ज़्यादा समय हो जाता है और इसकी वजह से जो ग्रुप सी के एग्ज़ाम है वो भी अफेक्ट हो सकते थे। तो इस वजह से मैंने भी आपसे कहा था कि मेरे अकॉर्डिंग अप्रैल में हो जाना चाहिए और काफ़ी सारे कमेंट में भी बताए गए थे कि 25 अप्रैल को एग्ज़ाम होना चाहिए। हालांकि कुछ लोग कह रहे थे कि 15 से 20 दिन या एक महीने का डिले हो सकता है, लेकिन 3-4 महीने यहाँ पर नहीं किया जाना चाहिए था देखा जाए तो। तो फिलहाल यही अपडेट है कि आपका एग्ज़ाम 25 अप्रैल को है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो दो शिफ्ट में होने वाला है। अब जो इम्पोर्टेंट है वो चीज़ देख लेते हैं। यहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम है वो 25 अप्रैल को कंफर्म हो चुका है 2021 को 10 बजे से 12 बजे के बीच यहाँ पर ये होने वाला है। और पहली पाली जो है आपकी 10 बजे से 12 बजे और द्वितीय पाली आपकी 2 से 4 बजे के बीच यहाँ पर रहने वाली है। तो इसमें आपका जो एडमिट कार्ड है वो कब आएगा, तो एडमिट कार्ड मान के चलिए 15 तारीख या फिर 15 अप्रैल के बाद आ सकता है। तो उसकी अपडेट आपको तुरंत दी जाएगी इस चैनल पर, तो यहाँ पर वो अपडेट आपको मिल जाएगी, उसकी चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है। और जो एग्ज़ाम है वो तो 25 अप्रैल को होना है। अब यहाँ पर जो भी डाउट थे आपके एग्ज़ाम को रिलेटेड, अब आपके पास कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए। प्रिपरेशन अगर नहीं की है अच्छे से तो कर लीजिए, काफ़ी समय कम समय बचा हुआ है। और जो मॉडल पेपर वगैरह मैंने करवाए हैं वो आप देख सकते हैं और अपने लेवल पर जो तैयारी है आ, मैं कहूँगा आप उसी पर ज़्यादा फोकस रहिए, ठीक है। और थोड़ा बहुत जो ऑनलाइन कंटेंट है वो आप देख सकते हैं अगर समय बचता है तो। तो ये चीज़ है, बाकी जो आपकी तैयारी है उसको बनाए रखिए। एक और नोट यहाँ पर दिया गया है, ये चीज़ है आपको ऑफलाइन माध्यम से होगी, सभी को मालूम है, पहले ही अपडेट ऑलरेडी यहाँ पर दी जा चुकी है, चैनल पर भी बताई गई थी और आपको भी मालूम होगा। तो ये जो लिखित परीक्षा है उसके प्रवेश पत्र आ जाएंगे, जैसे कि मैंने बताया पंद्रह तारीख तक आ सकते हैं, उससे उसके बाद भी आ सकता है, एक आध दिन का डिले हो सकता है। तो ये चीज़ है। एक और चीज़ यहाँ पर बताई गई है, दो शिफ्ट में एग्ज़ाम इसलिए लिया जा रहा है ताकि वहाँ पर रश ना हो, यानी कि भीड़ ना हो जाए, और हो सकता है शायद जो सेंटर है उसकी कमी की वजह से दो शिफ्ट में अलग अलग शिफ्ट में बच्चों को करवाया जा रहा हो, तो ये चीज़ है। तो दो पाली में यहाँ पर एग्ज़ाम होने वाले हैं। अब पहली पाली में कौन से सब्जेक्ट होंगे, दूसरे में कौन से होंगे, वो आपको एडमिट कार्ड से पता चल जाएगा। तो इंडिविजुअल जो भी आपका एडमिट कार्ड है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा। तो ये थी एक अपडेट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट थी आज की। तो बस आज के लिए इतना ही, और कोई डाउट है तो नीचे मेंशन कर दे कमेंट करके। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।